Welcome again Lilavati IAS की तरफ से मैं सुशील श्रेष्ठ। आप हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ हम quiz 104 को लेकर आपके सामने हैं जो 21 से 27 जून से रिलेटेड है। हमने पहले भी बताया था, हम हर current affairs वीडियो के साथ एक क्विज अटैच करेंगे जिसमें 10 क्वेश्चन होंगे और जो भी current affairs की वीडियो होगी उसमें पिछले वाले क्विज का आंसर होगा। ठीक, तो आप इसे याद रखें और एक प्रोसीजर के तौर पे अडॉप्ट कर लें। हर current affairs वीडियो के साथ पिछले वाले क्विज का आंसर होगा। तो अब हम ये 21 से 27 तक का जो current affairs था उससे रिलेटेड क्विज और क्वेश्चंस को हम देख रहे हैं। देखिए, जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है recently victory day, victory day parade मनाया गया। रिसेंटली विक्ट्री डे परेड मनाया गया, उससे लेके ये क्वेश्चन है। ये नाइन्थ मई 2020 को मनाया गया या केवल नाइन्थ मई के उपलक्ष्य पर इसे हम मनाते हैं विक्ट्री डे को, या ये नाजी जर्मनी ने जब सेकेंड वर्ल्ड वार में रशिया के सामने सरेंडर किया था उससे रिलेटेड है, और ये इस साल रेड स्क्वायर मास्को पे मनाया गया। क्या सही है इसके बारे में ये आपको जानकारी लेनी है। दूसरा, सेनकाकू आइलैंड, जो सेनकाकू आइलैंड है जिसको ताइवान अलग नाम से बोलता है, जापान अलग नाम से बोलता है, चाइना अलग नाम से बोलता है। ये चाइना और जापान के बीच डिस्प्यूट है। ये कहां पर है? नॉर्दर्न उत्तरी प्रशांत महासागर में है, ठीक, भारतीय महासागर में है, हिंद महासागर में है, ईस्ट चाइना सी में है या साउथ चाइना सी में है। थर्ड क्वेश्चन जो है वो है सोलर इक्लिप्स, सूर्य ग्रहण के बारे में कौन सा कथन सही है? सूर्य ग्रहण के बारे में कौन सा कथन सही है? यह तब होता है जब चांद पृथ्वी और सूरज के बीच में आ जाता है या पृथ्वी सूरज और चांद के बीच में आ जाती है। Ring of fire rare annular eclipse में पैदा होता है और डायमंड रिंग जो है वो टोटल सोलर इक्लिप्स में पैदा, पूर्ण सूर्य ग्रहण में डायमंड रिंग बनता है। इनमें से कौन सा कथन सही है? फिर क्वेश्चन नंबर फोर आरसेप से है, regional economic cooperation comprehensive economic partnership जो था उससे रिलेटेड है। इसमें यह है कि ये रीजनल इकोनॉमिक एग्रीमेंट है आसियान और उसके एफटीए मेंबर्स के बीच में। न्यूजीलैंड इसका एक्टिंग पार्टनर है। ये 2012 आसियान समिट कंबोडिया में लॉन्च किया गया था और इसमें 14 निगोशिएटिंग पार्टीज हैं। क्या सही है इसके बारे में आपको बताना है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो एफएटीएफ के फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के बारे में है। तो आपको फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के बारे में बताया गया। ये इंटरनल गवर्नमेंटल बॉडी है जी सेवन की और इसमें कितने करंटली 34 मेंबर है। क्या सही है क्या गलत है, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें इसके बारे में है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो ईएजी एक ऑर्गेनाइजेशन आपको बताया गया था यूरेशियन ग्रुप का, ठीक है ना। तो ये इसमें कौन सा कंट्री एसोसिएटेड नहीं है ईएजी ग्रुप से, आपको इसके बारे में बताना है।
नेक्स्ट जो सेवेंथ क्वेश्चन है, which statement is correct about tuberculosis. Tuberculosis elimination की बात हुई थी, उसमें दो स्टेटमेंट दिए गए हैं। इन दो स्टेटमेंट में कि इसे भारत से 2025 तक समाप्त करना है, टारगेट है, और ग्लोबल टारगेट वैश्विक लक्ष्य इसका है पूरे विश्व से समाप्त करने का 2030। क्या सही है क्या गलत है आपको ये देखना है। देन एट्थ क्वेश्चन प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के बारे में है। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के बारे में कौन सा कथन सही है, which is true, which statement is और आर। एक भी सही हो सकता है, कई भी सही हो सकते हैं। तो आप इसको देखें कि इसका उद्देश्य कोलेट्रल फ्री, कोलेट्रल फ्री लोन्स देने में है। देखिए इसमें जो ऋण की सीमा है वो 10 लाख है माइक्रो एंटरप्राइजेस के लिए। शिशु, किशोर और युवा ये तीन प्रोडक्ट्स हैं और युवा को 5 से 10 लाख तक लोन की लिमिट है। तो ये क्या सही है। Then ninth question, IT world, information technology के वर्ल्ड में एक नया वर्ड शब्द जुड़ रहा है पिसिंग। पिसिंग का क्या मतलब है? ये एक मालवेयर प्रोग्राम है, ये एक लैन प्रोग्राम है, ये सोशल मीडिया का एप्लीकेशन है और ये फ्रॉडुलेंट अटेम्प्ट है, एक तरीके से फ्रॉड है व्यक्ति के पर्सनल इंफॉर्मेशन को चुराने का। तो पिसिंग से क्या रिलेटेड है, ये हमारा क्वेश्चन नंबर 9। क्वेश्चन नंबर 10, कुशीनगर ये जो अभी रिसेंटली इंटरनेशनल एयरपोर्ट डिक्लेयर हुआ है, कुशीनगर फेमस पिलग्रिमेज प्लेस है, इसका रिलेशन क्या है? ये बर्थ प्लेस ऑफ बुद्ध है या इनलाइटमेंट, बुद्ध का यहाँ जन्म हुआ था, या बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, या बुद्ध ने पहला उपदेश दिया था, या महापरिनिर्वाण से संबंधित है। तो ये रहे 10 क्वेश्चन जो ये तय करने के लिए है कि आपने कितनी सिंसियरली देखा। आप इस जो आंसर को आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके पा सकते हैं। तो इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप जाके उसे हम आपको प्रोवाइड करा रहे हैं, आप देख सकते हैं। तो अगले current affairs quiz के लिए आप तैयार हुई और current affairs के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं। धन्यवाद।